Hello everyone, welcome to Education Today. दोस्तों, आज के टॉपिक में हम लोग देखेंगे From, For और since का प्रयोग से की अंग्रेजी के लिए। तो दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए, From, For और since, इन तीनों का जो यूज होता है से के लिए वो डिपेंड करता है टेंस पर, और ये टेंस ही बताएगा कि कहाँ पे since लगेगा, कहाँ पे फॉर लगेगा और कहाँ पे From लगेगा। तो टेंस टेंस के विषय में आप लोगों को पता होगा कि कुल बारह प्रकार के टेंस होते हैं। तीन प्रकार के मुख्य टेंस होते हैं और इन तीन प्रकार के मुख्य टेंसों में चार प्रकार के वर्क सिचुएशन होती हैं, कार्य की स्थितियां होती हैं, और ये चार प्रकार की जो कार्य की स्थितियां हैं वही तीनों में अलग अलग मिल करके बारह प्रकार के टेंस बनाते हैं। तो अब इसमें क्या है कि इसमें एक प्रकार की जो कार्य की स्थिति होती है परफेक्ट कंटिन्यूअस की, तो ये परफेक्ट कंटिन्यूअस के लिए आपका स्पेशल बना है since. तो since का जो प्रयोग होगा वो परफेक्ट कंटिन्यूअस के लिए होगा, चाहे वो प्रेजेंट का हो, चाहे वो पास्ट का हो, चाहे फ्यूचर का हो। और इसके अतिरिक्त बाकी ये तीन तो इसमें हो गए, बाकी बचे नौ। तो बाकी जो नौ प्रकार के टेंस हैं उसके लिए आपका क्या यूज होता है, From यूज होता है। अब यहाँ पर देखिए, ये From के साथ भी फॉर यूज होता है और फॉर और since इनका भी आपस में कॉम्बिनेशन बनता है। इसका मतलब कि जो ये फॉर है ये आपके बारहों प्रकार के टेंस के लिए प्रयोग होता है, यानी टोटल बारह प्रकार के जो टेंस हैं उन सभी में इस फॉर का प्रयोग होता है। और जो since है, इस since के लिए तीन प्रकार के टेंस हैं और From के लिए नौ प्रकार के टेंस हैं। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एक चीज और देखने वाली होती है कि जो ये फॉर है ये होता है पीरियड ऑफ टाइम के लिए, पीरियड ऑफ टाइम। और जो since होता है ये होता है point of time, point of time. ये since पॉइंट ऑफ टाइम है और From भी पॉइंट ऑफ टाइम है, ये दोनों पॉइंट ऑफ टाइम होते हैं। और इसीलिए ये जो है From और since ये बारह प्रकार के टेंसों के लिए डिवाइड कर दिया गया, तीन since के लिए और नौ From के लिए। और जो फार है ये पीरियड ऑफ टाइम के लिए होता है और ये बरहों में यूज होता है, अर्थात जहाँ पर आपका परफेक्ट कंटिन्यूअस हो तब भी फार लग जाएगा और कोई टेंस हो तब भी फार लग जाएगा, ये सब में लगता है। तो चलिए दोस्तों अब इस सेंटेंस पे चलते हैं। तो दोस्तों आइए देखते हैं, सबसे पहला जो वाक्य है वो है he will be here from eight o'clock tomorrow.
आठ बजे से वह यहाँ पर होगा, तो से की अंग्रेजी के लिए यहाँ पर From लगेगा कि For लगेगा या since लगेगा। तो सबसे पहले हम लोग ये देखते हैं कि ये जो टाइम दिया गया है ये टाइम क्या है, पीरियड ऑफ टाइम है या पॉइंट ऑफ टाइम है। अगर ये पॉइंट ऑफ टाइम है तो पॉइंट ऑफ टाइम के लिए क्या लगता है, since लगता है या From लगेगा, और पीरियड ऑफ टाइम है तो For लगेगा। तो यहाँ पर जब हम लोग देखें आठ बजे से, तो ये जो आठ बजे है ये आपका पॉइंट ऑफ टाइम होता है, फिक्स टाइम होता है। अगर यहाँ पे आठ घंटे से होता तो आठ घंटा आपका क्या है, पीरियड ऑफ टाइम है। लेकिन आठ बजे से है तो आठ बजे का मतलब क्या होता है, पॉइंट ऑफ टाइम होता है। और पॉइंट ऑफ टाइम के लिए या तो From लगेगा या तो since लगेगा। अब यहाँ पर नौ प्रकार के सेंट नौ प्रकार के टेंस के लिए आपका From लगता है और तीन प्रकार के टेंस के लिए since लगता है। यानी परफेक्ट कंटिन्यूअस के लिए जो वाक्य होता है उसमें since लगता है और बाकी सभी प्रकार के टेंसों के लिए क्या लगता है, From लगता है। तो ये तो फिक्स हो गया कि यहाँ पर या तो since लगेगा या तो From लगेगा। अब इसमें देखते हैं कि किस प्रकार का ये टेंस है। He will be, perfect continuous के लिए हम लोग क्या देखेंगे, हैव का रूप होना चाहिए और इसके साथ साथ हैव के साथ साथ बीन होना चाहिए। तो have been अगर रहता है वाक्य में, चाहे वो इसके साथ आगे कुछ और हो या ना हो, लेकिन have been तो जरूर होना चाहिए उसमें। तो have been इसमें नहीं है, इसका मतलब ये From का यूज सही है, परफेक्ट कंटिन्यूअस का ये वाक्य नहीं है। तो पहला वाक्य क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। दूसरा, he will be here from eight o'clock tomorrow. यहाँ पर देखिए एट ओ क्लाक है, इसका मतलब यहाँ पे भी पॉइंट ऑफ टाइम है, ये समय फिक्स है, फिक्स है तो यहाँ पर फार कभी नहीं आएगा क्योंकि यहाँ क्या आता है, पीरियड ऑफ टाइम आता है और ये वाक्य क्या है, गलत है। यहाँ पर देखिए he will be here since eight o'clock tomorrow, यहाँ पर भी क्या है, पॉइंट ऑफ टाइम है और पॉइंट ऑफ टाइम है तो यहाँ पर क्या, या तो since आएगा या तो From आएगा। आगे चल के देखते हैं तो विल भी है, यानी have been यहाँ भी नहीं है, इसका मतलब ये वाक्य क्या है, गलत है। अगर यहाँ पे have been होता, will have been, तो यहाँ पर क्या लगता, ये आठ बजे के लिए यहाँ पर क्या लगता, since रहता तो ये सही माना जाता, लेकिन ये परफेक्ट कंटिन्यूअस का नहीं है, इस नाते क्या है, गलत है। नेक्स्ट वाक्य को देखते हैं, He will have been here since eight o'clock tomorrow. तो यहाँ पर क्या है, इसको देखने से लग रहा है कि पॉइंट ऑफ टाइम है और पॉइंट ऑफ टाइम के लिए या तो since लगेगा या तो From लगेगा। तो since कब लगेगा, जब ये परफेक्ट कंटिन्यूअस का होगा। यहाँ पर देखिए have been आया है, परफेक्ट कंटिन्यूअस का वाक्य है, इस नाते यहाँ पर क्या लगेगा, since लगेगा। ये सही है, ये वाक्य आपका सही हो गया। तो इसी तरीके से और भी नीचे वाक्य हैं, इसे भी हम लोग देख लेते हैं। He has not seen me for two days. उसने मुझे दो दिन से नहीं देखा। तो यहाँ पर देखिए टू डेज है, टू डेज का मतलब ये कोई फिक्स तो है नहीं, दो दिन है तो दो दिन में से कौन से दिन से, मंडे से, ट्यूसडे से, किस दिन से, ये फिक्स नहीं है। अगर ये होता तो पॉइंट ऑफ टाइम होता, और ये नहीं है, ऐसे ही दो दिन की, दो घंटे की, दो महीने की बात हो तो वो पीरियड ऑफ टाइम होता है, और इस नाते उसके पहले क्या लगता है, For लगता है। और For आपको पता है कि आपका बरहो प्रकार के टेंस के लिए लगता है, इस नाते ये वाक्य क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। He has been playing for three hours. वह तीन घंटे से, यहाँ पर देखिए तीन घंटे से खेल रहा है। तो तीन घंटा कोई फिक्स टाइम नहीं होता है, ये कोई टाइम नहीं है कि कितने बजे से खेल रहा है, तीन घंटे से खेल रहा है, इसका मतलब ये पीरियड ऑफ टाइम है। और इसके पहले जो फार लगे लगा है ये फार ही लगेगा, चाहे जिस प्रकार का टेंस हो। तो यहाँ पर क्या है, हैज बीन आपका परफेक्ट कंटिन्यूअस का है, तो इसमें भी लगता है, बरहो प्रकार के टेंस में फार लगता है, तो इस नाते ये वाक्य क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट वाक्य है he has been ill since Saturday. Saturday है, सैटरडे क्या है, ये जैसे अगर दो दिन देता, एक दिन देता, चार दिन देता तो पीरियड ऑफ टाइम होता। चूँकि संडे मंडे ट्यूसडे कोई दिन दे देता है तो पॉइंट ऑफ टाइम हो जाता है, और पॉइंट ऑफ टाइम अगर आ गया तो या तो From लगेगा या तो since लगेगा। अगर ये टेंस देखेंगे हम लोग परफेक्ट कंटिन्यूअस का है, परफेक्ट कंटिन्यूअस का है तो since ही लगता है, और अगर कोई अन्य टेंस होता है तो वहाँ पर क्या लगता है, From लगता है। तो चूँकि परफेक्ट कंटिन्यूअस का है तो इस नाते यहाँ पर since सही माना जाएगा और ये भी वाक्य क्या होगा, सही होगा। तो ये है From का, For का और since का प्रयोग। दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। दोस्तों अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लें। Thank you.